प्राहु लेखु ए बेहनो मेरी तुम क्यों एमान गवा बैटी कुफार से चाहते के जजबात जगा बैटी एब बेहनो मेरी तुम क्यों एमान गवा बैटी कुफार से चाहते के जजबात जगा बैटी Allah की चाहत को जिस दिल में बसाना था आका की महबत को जिस दिल में बसाना था आका की महबत को जिस दिल में बसाना था इसलाम के दुस्मन को उस दिल में बसा बैटी एब बेहनो मेरी तुम क्यों एमान गवा बैटी कुफार से चाहते के जजबात जगा बैटी अपनों से अदावत है अपनों से अदावत है गेरों पे इनायत है नफरत है गुलावों से काटों से लगा बैटी जिसकी न दफा कोई वो रोग लगा बैटी एब बेहनो मेरी तुम क्यों एमान गवा बैटी कुफार से चाहते के जजबात जगा बैटी एहकाम शरीयत का कुछ पास नहीं तुम को इसलाम से उल्फत भी कुछ खास नहीं तुम को एहकाम शरीयत का कुछ खास नहीं तुम को इसलाम से उल्फत भी कुछ खास नहीं तुम को मरना है तुमें एक दिन एहसास नहीं तुम को मखलूक की यादों में खालिक को भुडा बैटी ए बेहनो मेरी तुम क्यों एमान गवा बैटी कुफार से चाहत के जजबात जगावें में बदकारी की लस्त में तुम इतनी हुई अन्दी मगरिब की सिपात में तुम इतनी हुई अन्दी बदकारी की लस्त में तुम इतनी हुई अन्दी पाफिर की मुहबत में तुम इतनी हुई अन्दी इसलाम किसी ने पर समझे चला बैटी अन्दी तुम क्यों इमान गवावें की कुफार सचाहत के जजबात जगावें न्दी अब दुल्य तो बेपरदा फिरने का नतीजा है मर्दों से बिला हाजत मिलने का नतीजा है अब दुल्य तो बेपरदा फिरने का नतीजा है मर्दों से बिला हाजत मिलने का नतीजा है आजाद फजाओ में जीने का नतीजा है अग्यार की आँखों से तुम आँख लड़ा बैठी ए लेहनो मेरी तुम क्यों इमान गवा बैठी कुफार से चाहत के जजबात जगा बैठी ए लेहनो मेरी तुम क्यों इमान गवा बैठी कुफार से चाहत के जजबात जगा बैठी असलाम औरे बैठी